Okay, so let's start with the bio. Preparation plan in the biology मतलब क्या पढ़ना है, आपका स्टडी मटेरियल जो है वो क्या रहेगा। सबसे पह, सबसे पहला पॉइंट जो यहाँ पे मैंने मेंशन किया है वो ये है कि there are forty chapters in bio, ठीक है। अब फोर्टी कहाँ से आ गए, फोर्टी कहाँ से आ गए, थर्टी एट तो एक्चुअल में है, ठीक है। दो चैप्टर जो यहाँ पे मैंने ऐड किए हैं वो मैंने मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स और क्लासिकल जेनेटिक्स जो ट्वेल्थ के दो चैप्टर्स हैं उनको मैंने डिवाइड किया है, ठीक है, क्योंकि वो बहुत लेंथी चैप्टर्स होते हैं, इसलिए मैंने उनको जो है ना ईच चैप्टर को मैंने इक्विवेलेंट किया है इक्वल टू टू चैप्टर्स, ठीक है। सो स्टडी मटेरियल क्या रहेगा, उससे पहले यहाँ पे मैंने एक क्लासिफिकेशन की है। मैंने बायो में जितने भी चैप्टर्स हैं उनको क्लासीफाई किया है, उनको डिवाइड किया है इनको थ्री टाइप्स ऑफ चैप्टर्स में, ठीक है। Type one, type two and type three, ठीक है। टाइप वन जो है ना, इसमें वो चैप्टर्स आएँगे जो आप सारा खुद पढ़ सकते हो, जो आप सारा खुद पढ़ सकते हो, नो नीड ऑफ लेक्चर्स, मतलब इसमें इजी चैप्टर्स आएँगे, ठीक है। सपोज आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा या ट्वेल्थ में पढ़ा होगा या फ्रेशर्स में पढ़ा होगा या अभी अभी फ्रेशर हो या ड्रॉपर हो, ठीक है। सो चाहे आपने अच्छे से पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा, लेकिन टाइप वन जो है ना, इसमें वो चैप्टर्स आएँगे जो आप सारा खुद पढ़ सकते हो from N C E R T line by line आसानी के साथ, ठीक है। टाइप टू वो चैप्टर्स कहलाएँगे जो आप कुछ परसेंट जो है ना खुद पढ़ सकते हो और कुछ लेक्चर्स के थ्रू अंडरस्टूड कर सकते हो, कुछ लेक्चर्स के थ्रू समझ सकते हो। अब टाइप सपोज मैं यहाँ पे बात करूँ, सपोज मैं यहाँ पे बात करूँ टाइप टू जो है ना, टाइप टू, अब टाइप टू में सपोज एग्जांपल मैं लूँगा डाइजेशन की। अगर मैं बात करूँ डाइजेशन जो है ना, डाइजेशन वो चैप्टर ऐसा चैप्टर है उसमें कुछ टॉपिक्स आप खुद पढ़ सकते हो और कुछ टॉपिक्स को जो है ना आप लेक्चर्स के थ्रू पहले अंडरस्टूड करना पड़ेगा, देन आप एन सी ई आर टी से जो है ना उनको पढ़ सकते हो। सपोज उसमें एक टॉपिक आएगा that is digestion of food. Digestion of food जो है ना उसको आपने पहले अंडरस्टूड करना होगा थ्रू लेक्चर्स, देन आफ्टर आप एन सी ई आर टी से खुद पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद आ रहा है टाइप थर्ड। टाइप थर्ड में वो चैप्टर्स आएँगे जो है ना, मतलब ये पहले का उल्टा है, ठीक है। टाइप थर्ड में ऑलमोस्ट आपने ninety percent of the chapter जो है ना लेक्चर्स के थ्रू पहले अंडरस्टूड करना होगा, उसके बाद आप उसको जो है ना एन सी ई आर टी से खुद पढ़ सकते हो। सपोज अगर मैं बात करूँ मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स या क्लासिकल जेनेटिक्स, ठीक है, मतलब डिफरेंट चैप्टर्स आएँगे इसमें जो लिटिल बिट डिफिकल्ट होंगे, जो लिटिल बिट डिफिकल्ट होंगे, जो लिटिल बिट डिफिकल्ट होंगे, ठीक है। सपोज वो क्लासिकल जेनेटिक्स, मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स, उनमें आपने क्या करना है, सबसे पहले लेक्चर्स को देखना होगा ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है ना वो आसान हो जाए। देन उसके बाद जो है ना आप क्या कर सकते हो, आप एन सी ई आर टी के जो है ना एन सी ई आर टी के थ्रू आप खुद पढ़ सकते हो, ठीक है। So this was all about the type one, type two and type three. अब इसकी एडवांटेज क्या है type one chapter, type two chapter, type three chapters की, इन चैप्टर्स की जो है ना मतलब ये क्लासिफिकेशन की एडवांटेज या इंपॉर्टेंस क्या है वो आप मैं आपको बाद में बोलूँगा, ठीक है।
नाउ अब जो है कौन कौन से चैप्टर्स टाइप वन में आएँगे, टाइप टू में आएँगे और टाइप थ्री में आएँगे, ठीक है, उनको ज़रा आप ध्यान में रखो। सबसे पहले यहाँ पे मैंने मेंशन किया है ज़ूलॉजी के बारे में, इट्स ऑल ज़ूलॉजी, ठीक है, इलेवंथ की भी और ट्वेल्थ ज़ूलॉजी, ठीक है, सारी ज़ूलॉजी यहाँ पे मैंने मेंशन की है। अगर मैं बात करूँ एनिमल किंगडम की, it's type one, cell cycle is type three, cell organelles जो है ना मतलब टाइप वन है, biomolecules type two, tissues and cockroach that's type two, और ह्यूमन फिजियोलॉजी जो है दैट्स सारी सारी जो है ना मतलब ह्यूमन फिजियोलॉजी आपके सारे चैप्टर जो है ना they are type two, reproduction in humans वो भी टाइप टू कहलाएँगे, reproductive health that's type one, genetic और मेंडेलियन डिसऑर्डर्स, ये जो है ना ये topic genetic and Mendelian disorders, ये असल में जो है ना वो वो चैप्टर आपका जो है ना ट्वेल्थ का मॉलिक्यूलर नहीं, ये क्या कहते हैं इसको, प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस के एंड में जो है ना आपके टॉपिक्स जो आ रहे हैं वो ज़ूलॉजी के टॉप टॉपिक्स होते हैं, ठीक है, इसीलिए मैंने इसको ज़ूलॉजी में मेंशन किया है, ठीक है, ये आएगा टाइप थ्री में। उसके बाद evolution that's type three, human health that's type two, biotech first that's type three, biotech second, ठीक है, बायोटेक सेकंड कौन कहलाएगा, that is applications, biotech first जो है ना that's principles and processes, ठीक है, टाइप थ्री एंड टाइप वन। अच्छा, human genome project and DNA fingerprinting, ठीक है, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग ये किसके टॉपिक्स हैं, मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स के एंड में दिए गए हैं, ठीक है, ये भी ज़ूलॉजी के टॉपिक्स हैं, this will be also included in type three, ठीक है। So this was all about the zoology. अब हम बॉटनी की तरफ आ रहे हैं कि बॉटनी में कौन सा चैप्टर जो है ना आपका टाइप वन होगा, टाइप टू होगा और टाइप थ्री होगा। ओके, बॉटनी जो है ना इट्स इलेवंथ ट्वेल्थ सारे चैप्टर्स यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं। इसमें जो है लिविंग वर्ल्ड टाइप वन में आएगा, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन टाइप वन में आएगा, प्लांट किंगडम, मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी और ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स, ये सारे चार चैप्टर जो है ना ये टाइप टू में आएँगे। मिनरल न्यूट्रिशन ये भी टाइप वन में आएगा, फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन और जो है ना प्लांट ग्रोथ यानी पीजीआर, ठीक है, ये सारे तीन चैप्टर्स जो है ना ये टाइप टू में आएँगे, ठीक है। उसके बाद जो है ना दैट्स ट्वेल्थ बायो, ट्वेल्थ में जो है twelfth botany reproduction in organisms ये कहलाएगा type one, reproduction in plants that's type two, classical genetics, molecular genetics ये दोनों चैप्टर्स टाइप थ्री में आएँगे, ठीक है। Microbes in human welfare type one में आएगा, प्लांट ब्रीडिंग जो है ना प्लांट ब्रीडिंग वो जो strategies for enhancing the human वो एनवायरनमेंट वगैरह दैट्स टाइप थ्री। उसके बाद इकोलॉजी में चार चैप्टर्स आएँगे, ऑर्गेनिज्म में पॉपुलेशन एंड इकोसिस्टम, ये दोनों चैप्टर्स आपके पास जो है ना टाइप टू और टाइप टू कहलाएगा, organism population type two, ecosystem type two, और एंड के जो दो चैप्टर्स हैं बायोडाइवर्सिटी एंड एनवायरमेंटल इश्यूज, ये दोनों चैप्टर्स जो हैं ना ये टाइप वन में आएँगे, ठीक है। So this was all about the classification type one, type two and type three. अब यहाँ पे जो बात आ रही है व्हाट इज़ द इंपॉर्टेंस, अब इसकी एडवांटेज क्या है। अगर हमने चैप्टर्स को क्लासीफाई किया है, क्लासीफाई किया है into different categories, into different types, अब इसकी जो है ना इसकी इंपॉर्टेंस क्या रहेगी। सबसे पहली बात जो है अगर मैं बात करूँ, अगर आप ऑनलाइन पढ़ रहे होंगे, अगर आप ऑनलाइन या ऑफलाइन पढ़ रहे होंगे, सपोज़ मैं बात करूँगा आप ऑनलाइन पढ़ रहे होंगे, अगर वहाँ पे आपका कोई ऐसा चैप्टर आएगा जो टाइप वन में आएगा, अगर वहाँ पे कोई ऐसा चैप्टर आएगा जो टाइप वन में आएगा, तो आप उस चैप्टर को वहाँ पे स्किप कर सकते हो। उसमें आप क्या कर सकते हो, सपोज़ अगर आपका टाइप वन का कोई भी चैप्टर होगा, लेट सपोज़ कि वहाँ पे जो है ना, सपोज़ आपकी डेढ़ घंटे की क्लास होगी, डेढ़ घंटे की क्लास होगी, लेट सपोज़ कि वहाँ पे वो चार दिन में उस टाइप वन के चैप्टर को पढ़ा रहे हैं, चार दिन में, ठीक है, डेढ़ घंटे की क्लास, डेढ़ घंटे की क्लास चार दिन में पढ़ा रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पे जो है ना, this will be equal to डेढ़ डेढ़ हो गए तीन, तीन तीन हो गए छः, सो छः घंटों में जो है ना आपका चैप्टर जो है ना कंप्लीट हो रहा है। लेकिन अच्छा, it's not only six hours, six hours के बाद क्या होगा, आपने घर पे वहाँ पे रिवाइज़ करना होगा, फिर क्वेश्चंस भी करने होंगे। सो ऑलमोस्ट ये इक्वलेंट होगा इक्वल टू मतलब I think eight to ten hours. लेकिन, लेकिन अगर आपका टाइप वन चैप्टर आ रहा है, आप जो है ना ऑनलाइन पढ़ रहे हो, आप उस चैप्टर को स्किप कर सकते हो और आप खुद एन सी ई आर टी से पढ़ सकते हो। और I think कि वहाँ पे जो है ना दस घंटे के बजाय आप सिर्फ चार या तीन या पाँच घंटों में विथ क्वेश्चंस विथ एवरीथिंग आप कर सकते हो। सो यहाँ पे जो है ना एडवांटेज रहेगी ना टाइप वन टाइप टू की, it's only, it only saves your time, ठीक है, आपका टाइम सेव रहेगा। बाकी इसकी बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस नहीं है, बस आपका टाइम बच जाएगा, स्पेशली इन केस आप जब टाइप वन होगा और टाइप टू का वो टॉपिक होगा जो आप खुद पढ़ सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो है ना इसकी एडवांटेज क्या रहेगी, it saves your time, ठीक है। अच्छा, रही बात जो है ना, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात रहेगी, that is your study material. अगर मैं बात करूँगा स्टडी मटेरियल की, it is only N C E R T. चाहे टाइप वन चैप्टर होगा, टाइप टू चैप्टर होगा, टाइप थ्री चैप्टर होगा, it's only and only N C E R T. N C E R T के अलावा कुछ भी नहीं आपने पढ़ना है, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एन सी ई आर टी के अलावा आपने कुछ भी नहीं पढ़ना है। सो यहाँ पे जो है ना टाइप वन चैप्टर्स, वहाँ पे आपने ओनली एन सी ई आर टी पढ़नी है। हालांकि एन सी ई आर टी हर एक चैप्टर में पढ़नी है, लेकिन जो टाइप टू और टाइप थर्ड वाले चैप्टर्स कहलाएंगे उनमें आपने क्या करना है, it's N C E R T plus lectures, N C E R T plus lectures. लेकिन एन सी ई आर टी जो है ना, it is only for NEET. NEET के लिए आपने सिर्फ एन सी ई आर टी पढ़नी होगी, टाइप वन में भी, टाइप टू में भी और टाइप थ्री में भी, only N C E R T for all the thirty eight, all the forty chapters. अब यहाँ पे जो लेक्चर्स आ रहे हैं ना, लेक्चर्स की इंपॉर्टेंस क्या रहेगी इन टाइप वन और टाइप थ्री जो है, इनमें लेक्चर्स की इंपॉर्टेंस क्या रहेगी, it is only for understanding purpose. बस आपकी अंडरस्टैंडिंग उन चैप्टर्स में जो है ना लिटिल बिट आसान हो जाए, बस that is for understanding purpose. Lectures are only for understanding purpose, ठीक है। यहाँ पे दूसरा पॉइंट है, आउट ऑफ टेक्स्ट भी, आउट ऑफ टेक्स्ट कुछ भी याद नहीं रखना है, ठीक है। सपोज़ आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो या ऑफलाइन पढ़ रहे हो, वहाँ पे जो आपका टीचर होगा वो आपको आउट ऑफ टेक्स्ट भी डाटा दे रहा होगा, लेकिन आपने उस डाटा को क्या करना होगा, अगर वो टाइप टू या टाइप थर्ड चैप्टर होगा तो अंडरस्टैंडिंग पर्पज़ के लिए आपने उसको बस पढ़ना है, याद नहीं रखना है। नीट के लिए आपने लेक्चर्स को कुछ भी याद नहीं रखना है, स्पेशली उन those chapters जिनमें जो है ना आउट ऑफ टेक्स्ट पढ़ा रहे होंगे। आपने जो है आउट ऑफ टेक्स्ट कुछ भी याद नहीं रखना है, ठीक है, क्योंकि आपके पास बायो में नाइन्टी क्वेश्चंस जो होते हैं ना, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस आपके एन सी ई आर टी से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आते हैं, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन।
सारे क्वेश्चंस, ठीक है। सो आपने परेशान नहीं होना है। सो लेक्चर्स की इंपॉर्टेंस सिर्फ ये रहेगी ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है ना वो आसान हो जाए, ठीक है। आउट ऑफ टेक्स्ट आपने कुछ भी याद नहीं रखना है। फाइनली आपने क्या करना है, ओनली आपने N C R T NEET के लिए आपने कंसल्ट करनी है आपकी बायो के लिए। N C R T is enough and it's enough, it's enough, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो मैंने मेंशन किया है नटशेल में जो बात रहेगी, नटशेल में आपका study material that is only N C R T, only N C R T. Lectures में आपने आउट ऑफ टेक्स्ट पॉइंट्स को बिल्कुल भी याद नहीं रखना है नीट के लिए। हाँ, अंडरस्टैंडिंग पर्पज़ के लिए आपने उनको पढ़ना है, लेकिन अब जो है, अब यहाँ पे जो है सपोज़ यहाँ पे आपका टीचर आपको पढ़ा रहा है, ठीक है, वो एन सी आर टी को भी इंक्लूड कर रहा है और आपको जो है ना आउट ऑफ टेक्स्ट भी पढ़ा रहा है। आपने क्या करना है, जो एन सी आर टी के पॉइंट्स होंगे सिर्फ उनको हाईलाइट करना है, सिर्फ उन्हीं को याद रखना है, और जितने भी पॉइंट्स आपके मिस हो रहे हैं ना उस लेक्चर में, उनको आपने एन सी आर टी से पढ़ना है, ठीक है। लेकिन आउट ऑफ टेक्स्ट आपने कोई भी चीज़ याद नहीं रखनी है, ठीक है, कोई भी चीज़ याद नहीं रखनी। अब याद क्यों नहीं रखनी है, मैं उसकी आपको डिसएडवांटेज बता रहा हूँ, disadvantage of out of text data, ठीक है। सपोज़ आप कह रहे हैं मैं आउट ऑफ टेक्स्ट भी पढ़ूंगा, हर एक चैप्टर में आउट ऑफ टेक्स्ट भी डाटा याद रखूंगा, ठीक है। जब टीचर पढ़ा पढ़ा रहा है तो आप याद रखनी, ठीक है। आप ये कह रहे हैं, ये आपकी ओपिनियन है, ये आपकी राय है। सपोज़ हर एक चैप्टर में आपने जो है ना थर्टी या फोर्टी या fifty points out of text याद रख रहे हैं, हर एक चैप्टर में थर्टी पॉइंट्स, किसी में थर्टी, किसी में फोर्टी, किसी में fifty. So in all these thirty eight chapters let us suppose कि वो आ रहे हैं, सपोज अगर मैं फोर्टी की बात करूं, फोर्टी इंटू फोर्टी मतलब फिफ्टीन हंड्रेड पॉइंट्स आपके आउट ऑफ टेक्स्ट आ रहे हैं, ठीक है। फिफ्टीन हंड्रेड पॉइंट्स आप जो है ना आउट ऑफ टेक्स्ट याद रख रहे हो, ठीक है। अच्छा, आप मुझे बात बोलो, अगर आपके एग्जामिनेशन के जो, जो आपका एग्जामिनेशन ना फाइनल एग्जामिनेशन नीट, ठीक है, उसके जो लास्ट वीक में जो है, लास्ट हफ्ते में जो है, अब <coughs> अगर आपके सामने जो है, अगर आपके सामने fifteen hundred points out of text रखे जाएं और फिफ्टीन हंड्रेड पॉइंट्स जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, जो एन सी आर टी के, बिल्कुल एन सी आर टी के होंगे, आप मुझे बोलो आप किन को प्रेफर करोगे, एन सी आर टी को या आउट ऑफ टेक्स्ट को? बोलो, ये आप खुद डिसाइड करो। सो वहाँ पे जो है ना बिल्कुल जो है ना एन सी आर टी को जो है ना प्रेफर करोगे, ठीक है। सो आउट ऑफ टेक्स्ट ठीक है, आप इनिशियली आप पढ़ रहे हो, पढ़ रहे हो, लेकिन इन द एंड जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, that is the revision, ठीक है। अगर आपका जो है ना पिछले दो हफ्तों में या तीन हफ्तों में या पिछले महीनों में, ठीक है, पिछले महीने में अगर आपके किसी भी चैप्टर का रिवीजन मिस होता है ना, किसी भी पॉइंट का रिवीजन मिस होता है ना, तो उसकी गारंटी है अगर उसमें से क्वेश्चन आएगा वो आपको नहीं आ सकता है, ठीक है। This is the guarantee. So disadvantage of the out of text data यही रहेगा, बिल्कुल आपको जो है ना आप इनिशियली पढ़ोगे लेकिन इन द एंड आपका रिवीजन नहीं होगा, ठीक है। सो दैट इज़ द, क्योंकि एंड में जो है ना आपको टाइम जो है ना बहुत कम मिलता है। So this was all about the study material, ठीक है। अब जो है ना दूसरा वीडियो इंशाल्लाह जो मैं अपलोड कर रहा हूँ उसमें जो है ना मैं बात करूँगा अपने बायो जो है ना, बायो को किस तरह से पढ़ना है। दिस वाज ऑल अबाउट कि व्हाट.
What to do, ठीक है, क्या पढ़ना है, स्टडी मटेरियल क्या रहेगा। अब जो है ना स्ट्रेटजी क्या रहेगी, बायो को किस तरह से पढ़ना है, किस तरह से मैं जो है ना मतलब out of 360, out of 360 अगर सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी बेस्ड आ रहे हैं, मैं किस तरह से 340 या 350 टच कर सकता हूँ, उसके लिए जो है ना इंशाल्लाह मैं दूसरा वीडियो अपलोड करूँगा। और वो जो दूसरा वीडियो होगा वो इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। उसमें जो अच्छे से मैं मेंशन करूँगा कि आपने कैसे पढ़ना है हर एक चैप्टर को, और वहाँ पे मैं ये भी बोलूँगा कि किस चैप्टर में आपको शॉर्ट नोट्स बनाने होंगे, ठीक है। और उसमें ये भी बोलूँगा कि आपकी जो है ना मतलब रिविजन्स वगैरह किस तरह से करने हैं फ्रॉम टाइम टू टाइम, ठीक है। तो तब तक के लिए जो है ना ठीक से रहना, अच्छे से पढ़ाई करना। अल्लाह हाफिज़।